चलिए बनाते हैं कद्दू यानी कोहड़े को कुछ मज़ेदार तरीके से, जो खाने में स्वादिष्ट हो, चटपटी हो, आसान हो और टेस्टी भी लगे। तो दोस्तों, हम सभी ने शादियों में kaddu ki sabji बहुत खाई है, लेकिन हलवाई किस तरह से बनाते हैं आज हम कुछ उसी तरीके से ट्राई करते हैं कि चटपटी रहे, एकदम हलवाई स्टाइल में बने। तो सबसे पहले हमें कद्दू के बीजों को और रेशों को निकाल लेना है। इन्हें निकालना बहुत ज़रूरी होता है, इनके साथ हम इस रेसिपी को नहीं बनाएंगे। और उसके बाद इसे आप स्लाइसेस में लेंथ वाइज काट कट कर लीजिए। और जो हमने बीज निकाले हैं ना दोस्तों, उन्हें हमें फेंकना नहीं है। आप चाहें तो उसे ट्राई कर सकते हैं। पानी में डाल के बीजों को अलग कर लें, धूप में डालें, अच्छा सा क्रिप्स हो जाए तो फिर तवे पे डालकर नमक के साथ उसे खाएं। बहुत ही चटपटे से लगते हैं और काफ़ी हेल्दी होते हैं हमारे हेल्थ के लिए, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब देखिए, स्लाइसेस में कट करने के बाद हमने इस तरह से कद्दू के पीसेस कट कर लिए हैं। बहुत ज़्यादा नहीं पतले कट करने हैं, ना ही मोटे, मीडियम साइज़ का कट करेंगे। एक इसमें हम आलू डालेंगे और उसे भी इस तरह से हम कट कर लेंगे, थोड़े मोटे-मोटे से कट करेंगे। आप ज़्यादा आलू पसंद करते हो तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने एक आलू यूज़ किया है, तो आलू भी हमें थोड़े कद्दू के जैसे ही कट करनी है। तो आलू कद्दू सब हमारी रेडी है, तो चलिए बनाते हैं मज़ेदार सी ये kaddu ki recipe सरसों के तेल में। तो सबसे पहले हम डालेंगे सरसों का तेल। इसके बाद हम दोस्तों पांच सूखे मसाले डालेंगे, जिसे कहते हैं पचोरन, जिसमें ज़ीरा, राई, मेथी दाना, सौंफ और कलौंजी होती है। उसके बाद तीन से चार आप हरी मिर्च काट के डालिए, पाँच से छः लहसुन डालिए। लहसुन अच्छे से ज़्यादा डालिएगा क्वांटिटी में, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा इसमें और लहसुन हमारे हेल्थ के लिए भी हेल्दी होता है। इसके बाद हम डालेंगे कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को भी इस तरह आप डाल दीजिए, इससे बहुत बढ़िया सा टेस्ट आएगा। एकदम हलवाइयों स्टाइल हम इस रेसिपी को बना रहे हैं और वैसे ही इसमें टेस्ट भी आएगी। तो बढ़िया से इसको मिक्स कर लीजिए। इसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दीजिए। नमक डालने के बाद इसे भी अच्छे से एक से दो बार मिक्स कर लीजिए और मीडियम फ्लेम पर इसे कवर करके फाइव मिनट्स के लिए कुक होने दीजिए। तो इस तरह हमारी रेसिपी जल्दी भी बनेगी, टेस्टी बनेगी और बहुत ही मज़ेदार सी एकदम नए से स्वाद के साथ बन के रेडी होगी, एकदम हलवाइयों स्टाइल में। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम सब्ज़ी को अच्छे से मिक्सअप कर लेते हैं। बहुत अच्छे से ये इस तरह से फ्राई भी हो जाती है। अब सारे मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। मसालों में लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला थोड़ा सा और हल्दी पाउडर। तो दोस्तों मसाला डालने के बाद दो से तीन बार अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए ताकि मसालों की कोटिंग बढ़िया से हो जाए। इससे हमारी रेसिपी बहुत ही अच्छी और टेस्टफुल बनेगी। पानी का यूज़ हम इसमें नहीं करेंगे। एक से दो मिनट के लिए हम इसे कवर कर देंगे लो फ्लेम पर। ऐसा करने से मसालों की कोटिंग बढ़िया से हो जाएगी, मसाले बहुत अच्छे से अंदर तक भीन जाएंगे और जो थोड़ी बहुत कसर होगी सब्जी में वो भी पक जाएगी। तो देखिए मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, सब्ज़ी हमारी बढ़िया से कुक हो गई है।
मैश नहीं हुई है और एकदम दिखने में भी बहुत ही बढ़िया सी लग रही है। तो अब हम थोड़ा सा देसी घी ऐड करेंगे। देसी घी से बहुत अच्छा सा फ्लेवर इन्हेंस होगा। देसी घी हेल्दी भी होता है हमारी बॉडी के लिए, तो थोड़ा बहुत देसी घी ज़रूर खाना चाहिए। तो देखिए कितने कम स्टेप के साथ बिना किसी एक्स्ट्रा एफर्ट दिए कम टाइम में हमने ये रेसिपी बनाकर रेडी कर ली है। पाँच से सात मिनट सिर्फ लगे होंगे। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये कद्दू की कोहड़े की सब्ज़ी दोस्तों बहुत ही डिलीशियस सी लगती है और बनती भी है। दोस्तों आप इसे पूड़ी से, पराठे से, रोटी से, यहाँ तक कि फ्राइड राइस से भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है। हमने इसमें ग्रेवी नहीं ऐड की है, मगर फिर भी फ्राइड राइस से आप इसे खाएंगे ना तो बहुत मज़ेदार सी लगेगी। एक बार खाकर ज़रूर देखिएगा। तो आपको ये सरसों वाली कोहड़े यानी कि कद्दू की मज़ेदार और चटपटी सी रेसिपी अगर दोस्तों पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपनों के साथ इसे इंजॉय करें।